हमारे भारतीय सिनेमा में बहुत से बेहतरीन अभिनेता हुए जिनकी एक्टिंग स्किल ने सभी लोगों को मंत्रमुग्ध किया है और अपना दीवाना भी बना दिया है, जिसमें नसीरुद्दीन शाह, अनुपम खेर, के के मेनन, पंकज त्रिपाठी, लेट इरफान खान साहब और नवाजुद्दीन सिद्दीकी और ऐसे कई और महान दिग्गज अभिनेता हैं जो हमारे भारतीय सिनेमा से जो अपनी आंखों और चेहरे के हाव भाव से पूरी फिल्म की कहानी कह डालते हैं। इन दिग्गज अभिनेताओं की लिस्ट बहुत लंबी है। इन्हीं अभिनेताओं में से एक है बेहतरीन अनुभवी और दिग्गज अभिनेता manoj bajpayee जी, जिनका अभिनय कौशल किसी से छुपा नहीं है। manoj bajpayee जी हर उस बेदम कहानी में भी अपने अभिनय कला से उस कहानी में जान डाल देते हैं। अभी हाल में ही मैंने उनकी gali guleiyan नाम की फिल्म अमेज़न प्राइम पे देखी। हालांकि ये फिल्म 2017 में ही बनके रिलीज हो गई थी। इस फिल्म की कहानी जितनी कसी हुई और डिस्टर्ब कर देने वाली है, उतनी ही manoj bajpayee जी की यादगार परफॉर्मेंस भी है। gali guleiyan में सभी आर्टिस्टों की परफॉर्मेंस, परफेक्ट कास्टिंग और इसके कसे हुए स्क्रीन प्ले ने इस फिल्म के सिनेमैटिक एक्सपीरियंस को काफी बेहतर किया है। manoj bajpayee जी ने फिल्म में एक्टर की परिभाषा को साबित कर दिया है। फिल्म में manoj bajpayee जी की थकावट, झुके हुए कंधे और बुझी हुई नजरों ने एक्टर और कैरेक्टर के फर्क को खत्म कर दिया है। खुदूस एक ऐसा आदमी है जो दुनिया से कट गया है, लेकिन उसकी मानवता उससे छुटती नहीं है। बस यही फिल्म की रीढ़ है। gali guleiyan कहानी एक ऐसे शख्स की है जो तंग गलियों के एक मकान में रहता है। फिल्म डिस्टर्ब करती है, लेकिन एक साइकोलॉजिकल थ्रिलर भी है। फिल्म में हमारी मुलाकात होती है खुदूस से, जो एक छोटे से जर्जर मकान में रहता है और उसे देखकर ऐसा लगता है कि उसके दिमाग को जंग लग चुका है। खुदूस जिस इलाके में रहता है वहां चारों तरफ तारों का एक जाल सा है, छोटे छोटे बॉक्स हैं और उनके बीच में उसे सीसीटीवी कैमरे लगाए गए हैं, जिससे वो अपने घर में बैठ के पड़ोसियों पर नजर रखता है। खुदूस अपने घर से कभी बाहर नहीं निकलता। पूरी दुनिया से कटा हुआ एक अलग तरह का शख्स है खुदूस। खुदूस का एक दोस्त भी है जो उसके लिए रोज खाना लेकर के आता है। इस किरदार को निभाते हुए आपको Ranvir Shorey नजर आएंगे। एक दिन उसे एक पड़ोस के बच्चे के पीटने की आवाज उसको खींचती है, जिसे उसका पिता पीट रहा होता है। उसका पिता एक कसाई है। उसके पिता को यह लगता है कि उसके बेटे को भी कसाई खाने के नजारे और आवाजों को खुद को ढाल लेना चाहिए। बच्चे का नाम ईदू है और वहीं उसके पिता का किरदार निभाया है Niraj Kabi ने। ईदू को यह सब पसंद नहीं है और वो इसका विरोध भी करता है, लेकिन कुछ बोल नहीं पाता। एक बार बुरी तरह पीट जाने पर उसको लगता है कि घर छोड़कर के भाग जाए। खुदूस को ऐसा लगता है कि ईदू ही वही है जिसे उसको बचाने की जरूरत है। आगे की कहानी जानने के लिए आपको पूरी फिल्म देखनी पड़ेगी। gali guleiyan फिल्म में पुरानी दिल्ली की तंग गलियों में एक ऐसा कैरेक्टर निकाला है जिसकी मानसिक स्थिति सही नहीं है। दम घोटू और अंधेरी गलियों को सिनेमेटोग्राफर ने बहुत अच्छी तरीके से कहानी के साथ वैसा ही क्रिएट किया है। Dipesh Jain ने भी अपनी कहानी पर पूरी तरीके से कमांड बना के रखी है। gali guleiyan में manoj bajpayee की इस परफॉर्मेंस फिल्म को एक लेवल ऊपर लेकर के जाती है और कास्टिंग भी बहुत उम्दा तरीके से की गई है और जिसमें डायरेक्शन के साथ इस फिल्म का सिनेमैटिक एक्सपीरियंस को काफी बेहतर किया गया है। gali guleiyan सिनेमा सबके लिए नहीं है, ये डिस्टर्ब करती है और एक ऐसी फिल्म है जो manoj bajpayee के अभिनय कौशल पे लोग खींचे हुए चले आ सकते हैं। इस फिल्म की कहानी को बचपन की यातना और डर के साथ मिलाकर के बेहतरीन तरीके से बुना गया है। दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलेंगे जल्द अगले वीडियो में the AK Show में। धन्यवाद।